हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी प्यारे दोस्तों का Bihar Exams Wallah पर। उम्मीद आशा की आप सभी लोग स्वस्थ मस्त और बिल्कुल जबरदस्त होंगे। सभी को नमस्कार, राम राम, राधे राधे, सत श्री अकाल, आदाब, जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों। आज हम बात करने आए हैं आप सभी प्यारे साथियों के साथ में कुछ ऐसे फैक्ट पर जो आप सभी के एग्जाम में कहीं ना कहीं एग्जाम में तो रहता नहीं है, लेकिन कॉमनली से कहते नहीं है कि आपको उसकी नॉलेज होनी चाहिए। कई बार बच्चों के मन में होता है कि यार अच्छा कौन सा है, बेस्ट कौन सा है मेरे लिए, जो मेरा भविष्य बेहतर करेगा, तो उसे हम जानने की कोशिश करेंगे और पहचानने का काम करेंगे। और उससे पहले हम चाहेंगे कि आप सभी प्यारे दोस्तों को ये पता चल जाए, क्या पता चल जाए मेरे प्यारे दोस्त, कि कहीं ना कहीं कि आज का मोटिवेशन क्या है। क्यों भाई, है ना, आज का मोटिवेशन क्या है वो आपको पता रहना चाहिए। तो मोटिवेशन कह रहा है जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है। जी हाँ, जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है। कहते हैं मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। तो आप सिंपल सी बात है यार, अगर कुछ बेहतर करना है ना जीवन में तो आपको कुछ चीज़ें बेहतर करनी ही पड़ेंगी, जिनमें से सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है हार्ड वर्क। इस बात को जरूर याद रखिएगा, हार्ड वर्क बहुत मैंडेटरी है। और दूसरा शब्द होता है कॉन्टिन्यूटी। कॉन्टिन्यूटी बहुत जरूरी है, निरंतरता। हार्ड वर्क मैं तो कह रहा हूं सिर्फ आप 4 घंटे पढ़िए, लेकिन लगातार पढ़िए, देखिए फिर कैसे आपकी चीजें बेहतर होती हैं। तो इस बात को जरूर याद रखिएगा। आज जो हम करने चल रहे हैं, आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, आज हम जानेंगे कि बिहार दरोगा, जी हां, बिहार पुलिस दरोगा, बिहार पुलिस दरोगा, और दूसरा शब्द है मेरे दोस्तों Bihar police sergeant. इन पर हम चर्चा करेंगे कि कौन सा बेहतर है आपके लिए, बेस्ट कौन सा है। अब देखिए, अगर हम बात करें, यहां पर आप देख पा रहे होंगे जितने भी प्यारे साथी हैं, बिहार दरोगा या बिहार पुलिस दरोगा और Bihar police sergeant, आप दोनों जगह डिफरेंसेस देखिए। ये वो महिला दरोगा हैं जो कि सभी की सभी दरोगा हैं, मतलब कहने का सब इंस्पेक्टर है। जब आप बिहार पुलिस दरोगा बनते हैं तो उसमें कई पद होते हैं। जैसे आप डायरेक्ट गए तो आप किसी थाने में पहुंचे तो वहां पर आप असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर बना दिए गए या आप इंस्पेक्टर बना दिए गए, एसआई है ना, सब इंस्पेक्टर बन गए या डायरेक्ट इंस्पेक्टर बन गए। ये डिपेंड करता है आपकी रैंक पर भी। साथ ही साथ मेरे प्यारे दोस्तों, या धीमे धीमे प्रमोशंस होते चले जाते हैं।
तो आप SHO बन गए, है ना। तो धीमे धीमे प्रमोशन होते हैं। तो यहाँ पर जो Daroga का पद है ये एक ऐसा पद है, ये नौकरी थोड़ी हार्ड है, सिर्फ मैं इतना कहूँगा, थोड़ा सा हार्ड है एज कंपेयर टू मैं पुलिस, Bihar police sergeant बात करूं। कहोगे क्यों सर? क्योंकि यहां पर आपको हमेशा कहां पर रहना होगा, जल्दी से बताइए, सोसाइटी के बीच रहना होगा, साथ ही साथ में सोसाइटी के लिए आपको लगातार काम करने होंगे, हार्ड वर्क करना होगा, कभी भी कहीं पर भी जाना पड़ सकता है, समाज के लिए काम कर रहे हैं। अब कहोगे सर ये समाज के लिए काम नहीं करते, अरे भाई ये लोग जो है ना, ये लोग हमेशा सदैव पुलिस लाइन में ही रहते हैं। ये समाज के लिए काम करते हैं, लेकिन समाज के किस पक्ष पर काम करते हैं, ये हमेशा पुलिस लाइन में रहते हैं। और जो ये इंस्पेक्टर हैं, कांस्टेबल हैं, जो Daroga हैं या और भी जो पद हैं, इन सभी का ऑफिशियल वर्क जो देखते हैं वो ये लोग देखते हैं। छुट्टी आई तो कैसे अप्रूव करनी है, कहाँ जाएगी, कौन छुट्टी पर है, कौन क्या, मतलब कहने का जो sergeant का पद है ना, ये ऑफिशियल ड्यूटी है। ऑफिशियल का मतलब है ऑफिस वाली ड्यूटी है। सुबह आपको लगभग 10 बजे पहुंचना होगा और शाम को 5 बजे ये ड्यूटी आपकी खत्म हो जाएगी। क्या पुलिस Daroga में ऐसा है कि सुबह आप 10 बजे पहुंचो और शाम को 5 बजे आ जाओ? तो आप कहोगे नहीं, बिल्कुल भी नहीं है सर। यहां तो हो सकता सुबह सुबह पता चला कि कहीं कुछ दंगा हो गया, लड़ाई हो गई, दो मोहल्ले में दो लोग लड़ गए, तो पता चला सुबह 6 बजे थाने में बैठे हैं और तुम भी बैठे हो वहीं, आओ, दो उसको मारे दो उसको मारे, कहते भाग जाओ यहाँ से, है ना। तो कहीं ना कहीं अगर बात करें तो बिहार पुलिस Daroga का जो जॉब है वो Bihar police sergeant से थोड़ा सा टफ है, लेकिन sergeant का जॉब जो है ना वो बिल्कुल साधारण ऑफिस टाइमिंग है, जाओ पढ़ो करो अपना काम और लौट आओ, मतलब 10 से 5 की ड्यूटी। अब 5 बजे के बाद भाई आप समझदार हो, आप अगर आप मान लीजिए कुछ और भी तैयारी भविष्य में करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, भाई समय है आपके पास। लेकिन यहां पर आपके पास समय नहीं है। पता चला मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं तो भागे भागे दौड़े दौड़े घूम रहे हैं बेचारे, पता चला कोई मंत्री आ गया तो भागे भागे दौड़ रहे हैं, पता चला कोई कार्यक्रम है तो भागे भागे दौड़ रहे हैं। इनको किसी से कोई मतलब नहीं है, ये जो बैठे हुए लोग हैं इनको किसी से कोई मतलब नहीं है। अपना ऑफिस का काम करेंगे, जो भी काम होगा घंटे 2 घंटे 3 घंटे का, बढ़िया इधर उधर टहलेंगे आराम से, दो गप मारेंगे और शाम 5 बज जाएगा, घर जाएंगे मजे तरीके से। मतलब कहने का ज़्यादा जो मौज है वो Bihar police sergeant में है, और Bihar Daroga का जो है ना पावर बहुत तगड़ा है। आप लोगों ने गंगाजल मूवी तो देखी ही होगी, है ना। Bihar Daroga का जो पावर है ना मेरे दोस्त, वो बहुत तगड़ा है। कहोगे कैसे सर तगड़ा है, बताइए जरा हमको। देखिए Daroga का जो पावर है ना, वो पावरफुल क्यों है, आपको मैं कहानी बताता हूं जो वास्तविकता में है। एक बुजुर्ग व्यक्ति थे, उनका थोड़ा सा मतभेद हो गया, थोड़ी सी मोहल्ले में लड़ाई हो गई। दूसरा पक्ष गया थाने में तो रिपोर्ट कर दिया, इधर उधर हो गया। तो जब बुजुर्ग व्यक्ति को बुलाया थानेदार ने, Daroga जी ने बुलाया, तो वो पहुंचे तो Daroga जी बोले कि ऐसा है भाई कि दादा इसको यहीं ख़त्म कर लेते हैं। अब दादा भी थोड़ा अपना इगोस्टिक आ गए और कहे नहीं नहीं हम तो केस लड़ेंगे। तो Daroga जी भी चार्जशीट बढ़िया वाली बना दिए। मतलब चार्जशीट बनाने का जो काम करता है, जो FIR लिखी जा रही है वो यही बना रहा है, यही लिखवा रहा है Daroga. और ये जैसा लिख देगा वैसा ही आगे न्यायालय को जाएगा। हालांकि आगे चल करके न्यायालय ने जब निर्णय दिया तो जज साहब बोले बुजुर्ग व्यक्ति से कि दादा आप खुश हैं? तो कहा जज साहब खुश तो हैं, लेकिन ये जो 5 साल लड़ाई हमने लड़ी, ये लड़ाई उसी दिन खत्म हो जाती जिस दिन ये शुरू हुई थी। कही कैसे दादा? कि बस Daroga साहब कह रहे थे कि 5000 रुपये दीजिए दादा, सब खत्म कर देंगे, उसमें 2500 आप दे दो, 2500 इससे ले लेंगे, रफा दफा कर देंगे। मतलब आप पावर देख रहे हैं, अगर वो 2500 रुपये दे दिए होते उसने, तो वो जो 5 साल तक कोर्ट दौड़ा है ना, वो नहीं दौड़ना पड़ता उसको। 5 साल कोर्ट दौड़ने का मतलब आप समझते हैं ना, आपके घर से अगर 100 किलोमीटर कोर्ट है तो जाने आने में ही हर महीने अगर मान लीजिए एक बार जाना पड़ गया तो 500 रुपए जाने आने में हो जाएगा और पूरा दिन खराब। तो आप देख रहे हैं ना पावर कितना है। अगर ये चाहता है Daroga तो ऐसा भी लिख सकता था जो केस ही आगे नहीं बढ़ता, लेकिन इसने ऐसी चार्जशीट बनाई कि वो केस 5 साल तक लड़ना पड़ गया। तो ये पावर है, बात समझ रहे हैं। तो Daroga जो पोस्ट है ना, ये पावरफुल पोस्ट है। और जो Bihar police sergeant है मेरे दोस्त, ये ऑफिशियल पोस्ट है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सितारे कंधों पर दोनों के दो ही दो होते हैं, इस बात को भी याद रखिए। क्लियर? अच्छा, एक और बात आती है, अब आपके मन में होगा क्या सर इसका एग्जाम और इसका एग्जाम अलग अलग होता है? बिल्कुल भी नहीं। कहोगे हाँ जी हाँ, बिल्कुल भी नहीं, इस बात को याद रखिएगा। सेम वही पूरी सारी चीजें हैं। आपका स्नातक होना चाहिए, आपकी उम्र जो है वो 20 वर्ष से 37 वर्ष के बीच होनी चाहिए। जनरल कैटेगरी में रिलैक्सेशन है 3 वर्ष का ओबीसी के लिए, महिलाओं के लिए, एससी एसटी के लिए 5 वर्ष का रिलैक्सेशन है। ईडब्ल्यूएस को आयु में कोई छूट नहीं दी जाती है। हाइट भी लगभग सभी के लिए सेम है, जो Daroga की है वही sergeant की है। कहोगे वाह भाई वाह, तो बहुत बढ़िया। लिखित परीक्षा भी जो Daroga की होती है वही sergeant की होती है। तो सर फिर क्या है, सिर्फ भैया पदों को प्रेफरेंस दिया जाता है। कुछ बच्चे बिहार पुलिस, अब सिंपल सी बात है, बिहार पुलिस Daroga को पहले प्रेफरेंस पे रखते हैं, कुछ बच्चे जो हैं वो Bihar police sergeant को पहले प्रेफरेंस पर रखते हैं। हालांकि Daroga के जो पद होते हैं वो अधिक होते हैं, sergeant के जो पद होते हैं वो थोड़े कम होते हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। सारी चीजें सेम हैं, इस बात को ध्यान रखें। मुख्य परीक्षा का भी जो चीजें हैं वो बिल्कुल सेम सेम है, इस बात को याद रखिएगा। मतलब 2 पेपर होंगे, एक हिंदी का और एक आपका जीएस का। 100-100 क्वेश्चन होंगे, 2-2 घंटे मिलेंगे आप सभी को। हिंदी क्वालिफाइंग होगी और जीएस आपका बेहतर से बेहतर आपको करना होगा, तो इस बात को जरूर याद रखें, ठीक है। मतलब सब कुछ सेम है, लिखित परीक्षा, मुख्य परीक्षा, हाइट है ना, मापतौल, सब कुछ, फिजिकल, सब कुछ सेम है, बिहार पुलिस Daroga की तरह ही है, लेकिन बस पोस्टिंग अलग अलग स्थान पर है, sergeant की और मेरे दोस्त बिहार पुलिस Daroga की। ऐसे ही जानकारी के लिए आप सभी लोग मेरे साथ जुड़ते रहें, पढ़ते रहें और मौज करते रहें। तो आज सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, धन्यवाद, thank you so much, जय हिंद दोस्तों।